दोस्तों The Direct Taxes Code 2025 हम सब जानते हैं आने वाला है, अगले साल आ ही जाएगा। और सरकार चाहती है कि नया लॉ आए या इसका नया वर्जन आए इनकम टैक्स का, उससे पहले सारी लिटिगेशन खत्म हो जाए। सरकार ने VIVAD se Vishwas Scheme 2024 लेकर आ गई है, जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ आपको टैक्स जमा कराना है, पूरा इंटरेस्ट माफ, पूरी पेनल्टी माफ, प्रोसिक्यूशन पूरा माफ, किसी तरह की कोई भी टैक्स और आपसे रिकवर नहीं किया जाएगा। बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, इतने सारे कॉम्बिनेशन मैंने बनाए हैं, आपके पास ऑर्डर कब आएगा, कब अपील फाइल है, कब नहीं है, सारे एग्जाम्पल लिए मैंने। साथ में ये भी बताया कि कौन कौन लोग अप्लाई नहीं कर सकते, और जो लोग अप्लाई नहीं कर सकते उनको मैंने एक रास्ता बताया है जिससे वो भी कोर्ट के थ्रू इस बेनिफिट का फ़ायदा ले सकते हैं। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा, 12 मिनट की वीडियो है, आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल expert ca sachin पर। और दोस्तों आपको बता दूं, सबसे पहले स्कीम आई थी VIVAD se Vishwas 2020 के अंदर, जिसमें 99,756 करोड़ का कलेक्शन हुआ था सरकार को, 1,32,000 लोगों ने अप्लाई किया था। ये भी मैडम जी ही लेकर आई थी 2020 में। अब इसे कौन-कौन अप्लाई कर सकता है? जिस किसी की भी अपील, अपील क्या होता है दोस्तों, जब हम इनकम टैक्स में केस कराते हैं इनकम टैक्स ऑफिसर के पास, तो सबसे पहले अपील हमेशा असेसी ही फाइल करता है, क्योंकि वो केस हारता है, या तो ड्रॉप होगा केस तो जीरो हो गया, और अगर हार गया असेसी तो अपील फाइल करेगा। तो हमेशा पहली अपील असेसी फाइल करता है सीआईटी अपील पर। तो अपील फाइल अगर आपकी है या आपकी कोई रिट पेंडिंग है हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में, या एसएलपी पेंडिंग है, कहाँ कहाँ पर, सीआईटी अपील पर, ITAT, high court, supreme court, किस डेट को, 22 जुलाई 2024। 22 2024 जो है ना सबसे क्रिटिकल डेट है, याद रखना पूरी इसके अंदर 22 जुलाई 2024 की बात करूंगा मैं। अगर इस डेट पे पेंडिंग है तो आप इस स्कीम का बेनिफिट ले सकते हो। अभी एग्जांपल दिए मैंने आगे। एक चीज बता दूं आपको मैं, इनकम टैक्स ऑफिसर के पास किसी का केस चल रहा है, मान लीजिए अभी फेक सैलरी का डिडक्शन का वाला केस चल रहा है, वैसे उनके लिए वरदान है जिनके ऑर्डर पास हो गए हैं फेक सैलरी के और जिनकी सीआईटी अपील फाइल हुई हुई है, बहुत अच्छा है, बताऊंगा उसके बारे में मैं। अब इनकम टैक्स के पास केस चल रहा है दोस्तों, उसे लग रहा है यार मेरा केस बहुत बेकार है, फेक सैलरी का है या पॉलिटिकल पार्टी डोनेशन वाला है जो बिल्कुल ही बोगस है, तो पता डिमांड आनी आनी है। इस केस में आप कुछ नहीं कर सकते हो, क्योंकि अभी ना तो आपकी ऑर्डर हुआ है, ना ही डिमांड आई है, ना ही आपने अपील फाइल करी है, तो ये केस एलिजिबल नहीं है। किसी को लगता है कि इनकम टैक्स पे केस चल रहा है क्या वो भी आ जाएगा, ना। जिनकी अपील रिट एसएलपी पेंडिंग है 22/7/2024 को, कौन कौन से ऑर्डर पास हो गए हैं, बहुत सारे सेक्शन है, मैंने एग्जाम्पल दिया है। 143(3 सिक्योरिटी का, 147 रीअसेसमेंट का, 153 ए सर्च के केस, किसी का 154 हुआ हो वो भी आ जाएगा इसमें, 271 1 सी की पेनल्टी, 270 ए डबल ए सी की, 271 बी, 270, बहुत सारे सेक्शन ऐसे हैं जिसके अंदर हम अपील फाइल करते हैं, वो सारे केस इसमें कवर है। एग्जाम्पल लेता हूँ मैं, जब कभी भी असेसमेंट होता है हम उसकी अपील फाइल करते हैं, इसलिए अब केस लेता हूँ दोस्तों, बहुत सारे केस हैं, मैंने 6 केस लिए हैं, आपको कोई एग्जाम्पल हो वो भी मेरे से पूछ लेना।
मेरे पास असेसमेंट ऑर्डर पास हुआ इकतीस तीन चौबीस को, क्योंकि मार्च में डेट पास हो रहे थे, फरवरी मार्च में मैंने मार्च की डेट ली, एक ऑर्डर पास हो गया। मैंने अपील फाइल कर दी पच्चीस चार चौबीस को, within thirty days from the date of order pass करनी, फाइल करनी पड़ती है सीआईटी अपील को, क्योंकि हमेशा पहली अपील असेसी फाइल करता है। यस एलिजिबल है, क्यों? पच्चीस चार चौबीस को मैंने फाइल कर दी, तो मेरी अपील अगर मैं बाईस सात को देखूँ ये, तो बाईस सात चौबीस को मेरी अपील पेंडिंग है। अपील पेंडिंग का मतलब क्या है, अभी ऑर्डर नहीं आया, मैंने बस अपील फाइल कर, फाइल करी, फॉर्म थर्टी फाइव फाइल करा, स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट और ग्राउंड्स ऑफ अपील पेंडिंग है, अभी हियरिंग की डेट आएगी, मैं सबमिशन दूंगा और ऑर्डर पास नहीं हुआ। हो सकता है ऑर्डर भी पास हो गया सीआईटी अपील का, तो पेंडिंग कहाँ होगी, फिर मैंने वो I T eighty को फाइल करी होगी, तो वो I T eighty पे पेंडिंग होनी चाहिए। अगर I T eighty का ऑर्डर आ गया तो वो हाई कोर्ट में पेंडिंग होगी, फिर मैंने हाई कोर्ट में अपील फाइल करी होगी, तो बाईस सात चौबीस को कहीं ना कहीं वो पेंडिंग होनी चाहिए। ऑर्डर की डेट इकतीस तीन चौबीस ही थी इस केस के अंदर, मैंने अपील फाइल करी पच्चीस सात चौबीस को, पच्चीस सात चौबीस को, यानी कि मैंने बहुत लेट फाइल करी, मुझे पता ही नहीं चला, या मेरे पास पैसे नहीं थे, या सीए नहीं था, या मैंने इग्नोर कर दिया जानबूझ के, तो इसलिए इसको नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि पेंडिंग हो जाती बाईस सात चौबीस को। यहाँ पे आपका असेसमेंट ऑर्डर पास हुआ हुआ है, आपने अपील फाइल नहीं करी, जब अपील फाइल ही नहीं करी तो आपकी अपील पेंडिंग नहीं है, अपील पेंडिंग नहीं है तो इस केस में क्या होगा, आप इस स्कीम का बेनिफिट नहीं ले पाओगे। इसलिए कहते हैं प्रोफेशनल की हेल्प लो हमेशा, टाइम पे अपील फाइल करो, सब चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए। एक केस और, ऑर्डर का डेट हुआ मुझे इकतीस तीन चौबीस को, मेरे को ऑर्डर रिसीव हुआ पंद्रह सात चौबीस को। दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि आपका ईमेल में ऑर्डर पड़ा था, आपको पता ही नहीं चला, या घर पर आया वापस चला गया, घर पे आया आप उस एड्रेस पे थे नहीं ऑर्डर पे, तो क्या हुआ, आपने सर्टिफाइड ट्रू कॉपी अप्लाई करी, हो सकता है ये पीछे की भी केस हो बहुत सारे, यहाँ तो मैं चौबीस लिखा है, पीछे हो, आपको ऑर्डर रिसीव हुआ पंद्रह सात चौबीस को। अब इस केस में दोस्तों जब पंद्रह सात चौबीस को रिसीव हुआ, तीस दिन के अंदर मुझे अपील फाइल करनी थी, मैंने अपील फाइल कर दी इक्कीस सात चौबीस को। यस, मेरे को जब ऑर्डर रिसीव हुआ मैंने अपील फाइल कर दी, मैंने इक्कीस सात को फाइल करी, तो बाईस सात को मेरी अपील पेंडिंग थी। सेम केस इसी का एग्जांपल लिया मैंने, इकतीस तीन चौबीस को एओ ने ऑर्डर पास कर दिया, मुझे ऑर्डर रिसीव हुआ पंद्रह सात चौबीस को, मुझे तीस दिन में अपील फाइल करनी थी, अपील मैंने फाइल करी पच्चीस सात को, मैंने यहाँ within thirty days appeal file कर दी है, तीस दिन के अंदर अपील फाइल करनी थी, मैंने फाइल कर दी है ऑर्डर रिसीविंग डेट से, लेकिन यहाँ पे मुझे बेनिफिट नहीं मिलेगा VIVAD se Vishwas Scheme 2024 का। जबकि पिछली बार जब 2020 में स्कीम आई थी दोस्तों, वहाँ पे ये प्रोविजन था कि अगर आपकी अपील पेंडिंग है और आप विद इन टाइम लिमिट में हो तो आपको भी इसका बेनिफिट मिलेगा, लेकिन इस बार उन्होंने नहीं दिया, क्योंकि तीस दिन का टाइम है, मैं कभी भी अपील फाइल कर सकता था, मेरे पास टाइम लिमिट में पेंडिंग है। बहुत ही अन्याय है। मुझे लगता है जब फाइनल फॉर्म आएंगे इसके, अभी जो स्कीम आई है, जब फॉर्म आएंगे शायद इसमें करेक्शन कर दें और जिन लोगों की भी अपील ड्यू थी बाईस तारीख को उसका बेनिफिट भी देंगे, क्योंकि 2020 में भी आपने दिया था। अब आप उसको चेंज ना करें, ज़्यादा अच्छा है।
एक ऑर्डर पास हुआ तीस छः चौबीस को। अब आप कहेंगे तीस छः चौबीस को कौन सा ऑर्डर पास होता है? बहुत सारे ऑर्डर हैं दोस्तों जो तीस छः चौबीस को भी पास हो सकते हैं, जिसके अंदर 144 सी एनआरआई वाले केस भी आते हैं। अपील मैंने फाइल कर दी बाईस सात चौबीस को, तीस दिन के अंदर फाइल करनी थी, तीस छः था, मैंने बाईस सात को पे कर दी, फाइल कर दी, यस बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि मेरी यहाँ पे बाईस सात को अपील पेंडिंग है, ऑन और बिफोर बाईस सात है, बाईस सात वाले केस भी कवर है तो मिलेगा। अच्छा, इसी केस में अगर तीस छः को चौबीस को पेंडिंग थी, सॉरी ऑर्डर पास हुआ मेरा और मैंने अपील फाइल करी तेईस तारीख को, कायदे से मैं तीस छः है तो तीस दिन तक यानी कि तीस जुलाई तक फाइल कर सकता था, अब इस केस में नहीं मिलेगा, वही वाला केस आ गया ये वाला। तो मेरे हिसाब से जब इसके फॉर्म आएंगे तो ये जीत जाएगा। और जितने भी लोग ऐसे हैं जिनकी अपील ड्यू थी बाईस तारीख को फाइल करने के लिए, वो सारे के सारे कोर्ट केस जीतेंगे, यकीन मानिए। जिसका भी केस हो फाइल जरूर करना, भले ही बाईस सात लिखी हो, ठीक है। ये मेरे एग्जाम्पल हो गए। अब पहला केस क्लियर हो गया अपना अपील वाला। दूसरा केस जो अप्लाई कर सकते हैं, अभी वही कंटिन्यू चल रहा है, मैंने एग्जाम्पल लिया था ऑर्डर का। अगर किसी का ऑब्जेक्शन पेंडिंग है डीआरपी में 144 सी में बाईस सात चौबीस को, वो भी अप्लाई कर सकता है। मान लीजिए कोई नॉन रेसिडेंट है, उसका केस हुआ तीस छः को, तीस छः चौबीस को केस हुआ उसका। वन जो भी नॉन रेसिडेंट होते हैं सबसे पहले उनका ड्राफ्ट असेसमेंट ऑर्डर पास होता है, सेक्शन 144 सी सब सेक्शन 1 के अंदर ड्राफ्ट असेसमेंट ऑर्डर, और फिर उसके टाइम मिलता है नॉन रेसिडेंट को कि आप या तो ऑब्जेक्शन फाइल कर दीजिए या एक्सेप्टेंस फाइल एक्सेप्टेंस कर लीजिए, उसके बाद ही ऑर्डर पास होगा। जब कभी भी आप 30 दिन के अंदर का फाइल कर देंगे ऑब्जेक्शन अपने, तो असेसिंग ऑफिसर फिर ऑर्डर पास करता है विद इन वन मंथ, जब कभी भी आप फाइल करते हो अपने ऑब्जेक्शन। हो सकता है आपका ऑर्डर पास हुआ 144 सी में नॉन रेसिडेंट का, और आपने ऑब्जेक्शन फाइल कर दिए डीआरपी को, ऑब्जेक्शन फाइल होते हैं इंटरनेशनल टैक्सेशन केस में, और वो पेंडिंग है, डीआरपी ने अभी अपना कोई भी ऑब्जर्वेशन नहीं भेजी एओ को, और वो पेंडिंग है बाईस सात चौबीस को। इस केस में भी नॉन रेसिडेंट अपना VIVAD se Vishwas Scheme का बेनिफिट ले सकते हैं। तीसरा सेम इसी का जुलता है, ड्राफ्ट असेसमेंट ऑर्डर तो पास कर दिया 144 सी के सबसेक्शन 1 के अंदर एनआरआई केस में सबसे पहले ड्राफ्ट असेसमेंट ऑर्डर पास होता है, लेकिन फाइनल असेसमेंट ऑर्डर पास नहीं करा उसने और बाईस सात को पेंडिंग है, तो भी VIVAD se Vishwas Scheme का बेनिफिट ले सकता है नॉन रेसिडेंट। यानी कि यहाँ पर अभी फाइनल ऑर्डर पास नहीं हुआ है, डिमांड नहीं आई है। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है समझना कि जब कभी भी ड्राफ्ट असेसमेंट ऑर्डर आता है उसमें डिमांड नहीं आती है, वो प्रपोज्ड होता है, उस केस में भी वो स्कीम का बेनिफिट ले सकता है। चौथा पॉइंट, एक रिवीजन एप्लीकेशन है अंडर सेक्शन 264 में जो हमेशा असेसी अप्लाई करता है। एक सेक्शन 263 जो डिपार्टमेंट यूज़ करता है अपने फ़ायदे के लिए, 264 हम यूज़ करते हैं अपने फ़ायदे के लिए। अगर मेरी वो रिवीजन एप्लीकेशन पेंडिंग है बाईस सात चौबीस को, तो भी मैं VIVAD se Vishwas Scheme का बेनिफिट ले सकता हूँ।
अच्छा, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट पांचवा, अगर अपील फाइल करी डिपार्टमेंट ने और हम दोनों ने तो क्या होगा? हो सकता है मैं असेसमेंट ऑर्डर में हार गया, सीआईटी अपील में जीत गया, सीआईटी अपील में जीत के मेरी डिमांड होगी जीरो, डिपार्टमेंट चला गया आईटीएटी उस केस में, तो उस केस में भी आप Vivad se Vishwas Scheme का बेनिफिट ले लें। ये ना सोचें कि यार मैं तो जीत गया हूँ, अब तो मैं कुछ नहीं होगा, आगे कुछ भी हो सकता है, आईटीएटी में आगे तो क्या होगा। अभी बेनिफिट है पचास परसेंट जमा करना है, सिर्फ पचास परसेंट, वो आप देख लीजिए, फायदा आपका। अच्छा, ऐसा भी हो सकता है कि दोनों की फाइल हो, एक ही असेसमेंट ऑर्डर के अंदर आप आधा केस जीत गए, आधा हार गए, तो जो जीत गए उसके लिए डिपार्टमेंट गया हुआ है, जो आप हार गए हो उसके लिए आप गए हो, एक ही केस में आप गए हो दोनों, तो भी आप इसका फायदा ले सकते हो। जिसमें डिपार्टमेंट गया हुआ है वहाँ जमा कराओगे पचास परसेंट, जिसमें आप गए हुए हो हंड्रेड परसेंट। ये केस हो गया। अब इंपॉर्टेंट ये भी जानना है कि कौन कौन से ऐसे केस हैं जिसमें असेसी फाइल नहीं कर सकता VIVAD se Vishwas Scheme 2024 के अंदर। पर मेरा मानना यार ये गलत है, थोड़ा सा बताऊंगा क्यों। अगर आपका असेसमेंट ऑर्डर पास हुआ on the basis of search under section 132 और 132 ए के अंदर, पिछली बार जब 2020 में आई थी आपने सर्च वाले केस भी लिए थे, अगर टैक्स डिस्प्यूट 5 करोड़ तक का है, इस बार मना कर दिया, पता नहीं क्यों। चोरी तो चोरी है, छोटा बड़ा क्या फर्क पड़ता है, जब आप बेनिफिट दे ही रहे हो सबको देना चाहिए। सबकी मानसिकता एक रहती है टैक्स चोरी को लेके। मेरे हिसाब से इंडिया के अंदर कमीशन भी बने हुए बहुत सारे, इसीलिए कि हाँ टैक्स चोरी आदमी के अंदर होती है, सबको बेनिफिट देना चाहिए। मेरे हिसाब से जो भी लोग कोर्ट में केस फाइल करेंगे वो जीतेंगे, सर्च वाले भी। अगर प्रोसिक्यूशन लॉन्च हो चुका है, इंस्टीट्यूट हो चुका है आपके ऊपर इनकम टैक्स एक्ट में या किसी और एक्ट के अंदर, तो भी आप इस स्कीम का बेनिफिट नहीं ले पाएंगे, जो कि गलत है। एक आदमी का एडिशन हुआ, एक उसके दूसरे दोस्त का भी एडिशन हुआ, एक के ऊपर प्रोसिक्यूशन इंस्टीट्यूट हो गया, एक के ऊपर अभी पेंडिंग है, अभी बात नहीं हुई है, तो उसका दोस्त तो छूट गया बेचारा, वो फंस गया, वो कह रहा है मेरी गलती क्या है यार इसमें, दोनों का सेम इशू था, दोनों पे सेम टैक्स लग रहा था, बस एक पे इंस्टीट्यूट हो गया था, चालू हो गया प्रोसिक्यूशन, एक पे चालू नहीं हुआ कोर्ट में। तो मेरे ख्याल से ये भी कोर्ट केस जीतेगा आदमी जो भी फाइल करेगा। आप डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते दो लोगों में सेम फैक्ट सेम चीज़ों को लेके, सिर्फ एक चीज़ है कि स्टार्ट हो गया आप पे प्रोसिक्यूशन, ठीक है यार प्रोसिक्यूशन किस वजह से हुआ है, आपने टैक्स की चोरी करी और टैक्स चोरी के लिए ला रहे हो ये, तो थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए। अनडिस्क्लोज असेट्स से आउटसाइड इंडिया, ये पिछली बार भी नहीं था, 2020 में स्कीम जो आई थी और अब भी नहीं है। आपका कोई बैंक अकाउंट आप खुला के बैठे हुए हो बाहर, आपने कोई प्रॉपर्टी ली हुई है, आप टैक्स चोरी कर रहे हो आउटसाइड इंडिया लोकेटेड असेट्स के लिए, और वो सरकार ने पकड़ ली और वो असेसमेंट चल रहा है आपका, सीआईटी बिल पेंडिंग है, हाई कोर्ट या आईटीएटी कहीं पे भी, आप स्कीम में नहीं जा पाओगे। सेम ऐसी है assessment order received on information from DTA, double taxation avoidance agreement, जैसे स्विस बैंक है, आपके लंदन के अंदर बहुत बड़ी प्रॉपर्टीज हैं, स्विस बैंक में पैसा था, सरकार ने पकड़ लिया, आप कह रहे हो मुझे स्कीम का बेनिफिट दे दो ना, सरकार चाहती है सेंसिटिव जो मामले हैं उसके अंदर हम ये बेनिफिट नहीं देंगे, जनरल बेनिफिट देंगे ताकि अगली बार ध्यान रखें। Foreign exchange and prevention of smuggling activity act 1974 के अंदर अगर आपका कोई केस है तो भी उस केस के अंदर अगर ऑर्डर आ गया है डिटेंशन का, तो उस केस में भी आप इस स्कीम का बेनिफिट नहीं ले पाओगे। मैं डिटेल में नहीं बता रहा, काफ़ी कॉम्प्लिकेट है, इस वीडियो में एक वीडियो पॉसिबल नहीं है। छठा पॉइंट, अगर टैक्स पेयर को नोटिफाई कर दिया अंडर सेक्शन 3 के अंदर ऑफ स्पेशल कोर्ट के अंदर सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन में, तो भी वो इस स्कीम का बेनिफिट नहीं ले पाएगा। ये दोनों मैंने जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल में डाल दिए हैं, वहाँ पढ़ लेना। थोड़े कॉम्प्लिकेट थे और कंस्ट्रक्टिव थे, काफ़ी डिटेल में बताना पड़ेगा इसके बारे में, तो मैंने इसलिए एक्सप्लेन पूरा कर दिया है। और दोस्तों इसको लेके ना मैं 4 वीडियो बनाऊंगा, टैक्स कैलकुलेशन कैसे करनी है, फॉर्म कैसे भरना है, किन किन बातों का ध्यान रखना है, जिन लोगों को बेनिफिट नहीं मिल पाएगा उसको कैसे करना है, जिन लोगों का रिफंड था फिर एडिशन हो गई है वो क्या करें। बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन के जवाब हैं जो आपको मेरी उन 4 वीडियो में मिल जाएंगे। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और फर्स्ट टाइम आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसको लेके लगातार मैं आपको अपडेट करता रहूंगा और आपका बहुत फायदा होने वाला है, यकीन मानिए। सिर्फ टैक्स जमा करना है, इंटरेस्ट पेनल्टी प्रोसिक्यूशन सब माफ। और जितना हो सके इस वीडियो को इंडिया में शेयर करें, बहुत सारे लोग अफेक्टेड हैं जो इस स्कीम का बेनिफिट अभी भी लेके Income Tax के झंझट से बाहर आ सकते हैं, जब तक कि The Direct Taxes Code 2025 नहीं आ जाता। जल्द मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।